दोस्तों नमस्कार। आज का दिन अच्छा है खासतौर पर मेरे लिए, बट उसकी चर्चा करने के पहले, जो चांदी की खदानों की चर्चा करने के पहले कहना बेहद जरूरी है कि मान्यवर एक बार अल्बर्ट आइंस्टीन से पूछा गया कि लक का क्या हिसाब किताब है, लाइफ इज ए चांस, तो चांसेस जो आते हैं उसका हमें लाभ कैसे मिले। ये मुझसे नहीं पूछा गया, अल्बर्ट आइंस्टीन से पूछा गया। तो पता अल्बर्ट आइंस्टीन ने क्या बोला? चांस फेवर्ड प्रिपेयर्ड माइंड। मतलब इसका ये है कि चांस जो दिमाग पहले से प्रिपेयर्ड है, तैयार है, जिस व्यक्ति ने पहले से प्रिपरेशन कर ली है, चांस उसी व्यक्ति को मदद देगा। जो नौसिखिया है, जो फोकस नहीं किएगा कर रहा है, उसको चांस फेवर नहीं करेगा। बट मेरा पॉइंट क्या है कि हिंदुस्तान जिंक में जैसे स्टॉक में अगर आपको इस तरह की कैंडल बनती है, देन आप खरीदिए ना। बीस पच्चीस परसेंट की डिविडेंड यील्ड है, दस पंद्रह परसेंट तो आराम से निकलेगी। Modi साहब गले में हाथ डाल के अनिल अग्रवाल की उतनियां निकाल लेंगे। वो सनी देओल का डायलॉग है ना कि गले में ना ना हलक में हाथ डाल के कलेजा बाहर निकाल लूंगा, हलक में हाथ डाल के कलेजा बाहर निकाल लूंगा, वो चीज है। अब जब हिस्टोरिक प्रोडक्शन हो रहा है जिंक का, सिल्वर का, तो ऑब्वियस है डिविडेंड आएगा। डिविडेंड नहीं आएगा तो कंपनी में लगेगा। एंड जो आप में से जुड़े हुए हैं मेरे साथ, उनको इस बात की जान, जानकारी है, मैंने शेयर किया हुआ है कि बी इट हिंदुस्तान जिंक और बी इट वेदांता, दोनों में अग्रवाल साहब प्रोडक्शन कैपेसिटी बढ़ाने पर, प्रोसेस इंप्रूवमेंट करने पर फोकस कर रहे हैं। अभी भी वेदांता हो, हिंदुस्तान जिंक हो, आपको लगता है पंद्रह बीस परसेंट बन गए एक महीने में, हल्का होना हो जाइएगा, हल्का थोड़े बहुत, कोई दिक्कत नहीं है, थोड़े बहुत हल्के हो जाइए। अपन को जमीन दाबने के बाद पीछे नहीं हटना है गुरु। पॉइंट है सिंपल सा ये। कल की मैं अगर मैं नाम नहीं लूंगा, कल मेरे पास एक बंदे मेरे क्लाइंट थे, उन्होंने मुझसे पूछा सर निफ्टी पे क्या शॉर्ट पोजीशन बना दूं? अगेन नो, मैं ये नहीं कह रहा हूं कि आपको गलत पड़े या मैं सही पढ़ा ना, we are trying to learn. इसमें कोई मुंह पे ताव नहीं है कि साहब हम बहुत होशियार हैं ना। कल उन्होंने मुझसे पूछा कि सर दो दो लट्टू बन गए तो निफ्टी खिसकने वाला है, तो क्या मैं सेल कर दूं? ये पूछा उन्होंने। उस समय Mahalaksmi ji की कृपा चल रही थी अपने ऊपर, तो हमने यही बोला उनसे कि आप तो स्प्रेड बना लो और सपोर्ट टूटे तब देखना। अब जरा कल्पना कीजिए, आज सुबह आकर अगर वो पुट बाय कर लेते या वो फ्यूचर शॉर्ट कर देते तो आज वो शॉर्ट हो जाते ढंग से।
होगा यदि शॉर्ट ढंग से, मार्केट गिरने के बजाय चढ़ गया उल्टा। आईटी में बाइंग आ गई अक्रॉस द बोर्ड, टीसीएस दो परसेंट है। और देखो मैं क्या है नॉर्मली दोस्तों, कंपनी पढ़ने से ज्यादा, ध्यान से सुनिएगा जो मैं बोल रहा हूं, मैं कंपनी पढ़ने से ज्यादा लीडरशिप पढ़ने पर विश्वास करता हूं। अगर लीडरशिप अच्छी है तो वो व्यवस्था निकाले, ईमानदार होना चाहिए, पत्नी करनी। और I am ready to pardon you, I am ready to forgive you. अगर आप गलत, देखो मैं कितना एबीएफआरएल को मैं माफ किया हूँ, कितना मैं लॉरस लैब को माफ किया हूँ, I am okay to forgive, I am ready to wait. आप बस मुझे दिखाओगे आप काम कर रहे हो अच्छा, बस I will give the recommendation, I will give the price targets, I will upgrade, मैं सब करूंगा। मैनेजमेंट अच्छा होना चाहिए बस, मैनेजमेंट की नीयत में खोट आ जाए, चिमटे से नहीं छूना उस कंपनी को, ठीक है। आईटी ये निफ्टी देख लो आप, आराम से दोनों तरफ प्रॉफिट है मान्यवर। और देखो दोनों गल गए साहब, देखो आप अठारह से एक रुपया ये बचे, बीस से ये अठारह सौ रुपये बन गए भाई साहब। अट्ठाईस मार्च को आज तीन तारीख है, चार पांच दिन में दो हजार रुपये बन गए, कुछ किए बगैर, अपडेट ही नहीं किया भैया, कुछ नहीं किया, दो हजार रुपये बन गया, कोई दिक्कत नहीं। अब कुछ नहीं करना। अब मैं मान लो अवेलेबल नहीं हुआ, मैं नहीं काट पाया, तो निवेदन ये है कि आप ध्यान रखो, जिन जो ये स्प्रेड बनाए हैं, इक्कीस हजार नौ सौ का पुट सेल किया है, बाईस हजार नौ सौ का कॉल सेल किया है, अठारह सौ प्रॉफिट है, जितना भी प्रॉफिट है आप उस पर ट्रेलिंग स्टॉप लॉस रख दो सोलह सौ का, ठीक है, सोलह सौ का ट्रेलिंग स्टॉप लॉस है, ओके फाइन। जमीन दाव लिया, पीछे नहीं हटने का भाई साहब, वो तो महाबेवकूफ इंसान है जो मतलब अब भी हार जाए। और रोड पे आपने देखे नए नए लौंडे गाड़ी चलाते हैं, देखा होगा आपने, नए नए बच्चे वो जो स्कूल में दसवीं बारहवीं में आते हैं और नई गाड़ी, बिल्कुल माता ही बाप गाड़ी देते हैं, बेटा गाड़ी चलाओ विदाउट लाइसेंस, तो वो गाड़ी कैसे चलाते हैं रोड पे, कैसे चलाते हैं वो गाड़ी रोड रोड पे, वैसी ही दिक्कत है। अरे कहाँ धीमे धीमे चलाने वाला तो डरपोक होता है उनके नजरिए में। हेलमेट वेलमेट काहे का, तीन तीन ट्रिपलिंग करेंगे, चार चार खुद बैठेंगे, चार दोस्त बैठाएंगे और हॉर्न बजाते हुए सा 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 चलाते हैं गाड़ी। ये वो वो देखा होगा आपने, उन उन लड़कों से कहोगे हमारे हम, हमसे सीखने आ जाए, वो भैया मैं कभी घास ना डाले, उसके लिए तो हम हो गए वृद्ध, वयोवृद्ध नेता हो गए हम उसके लिए, सीनियर सुपर सीनियर सिटीजन, ठीक है। तो उसको नहीं समझेंगी ये बातें भैया। आपको मैं कोई गारंटी नहीं दे रहा हूं, बट एक बात पक्की है कि एक बार अगर आप श्री चार्ट Mahalaksmi ji की शरण में बैठ गए तो घाटा तो मान्यवर आपका नहीं होगा। क्या बोल रहा हूं मैं, घाटा खत्म है उस दिन। अगर आप बस शरण में बैठ जाइए महालक्ष्मी, और भक्ति संपूर्ण समर्पण, हंड्रेड परसेंट समर्पण। आप समर्पण कर, घाटा नहीं होगा ना, कहाँ घाटा होगा भाई, काट के निकल लेंगे ना, Mahalaksmi ji बचाएंगी आपको, हमें बचा रही हैं तो आपको कहाँ। तो मझगांव डॉक्स, क्या आपको लगता है कि हम कोई बहुत बड़े ज्ञानी हैं जो हमें दो कल दो दिन पहले पता पड़ गया था कि मझगांव डॉक्स फटेगा? ये हमें दो दिन पहले, पंद्रह दिन पहले पता था कि हिंदुस्तान जिंक पंद्रह परसेंट फटेगा? नहीं। So all it's due to her grace, उनकी कृपा है। तो आप रहिए, प्रॉफिट बनेगा। गणेश सर जी बोला टेक महिंद्रा, हाँ टेक महिंद्रा की चर्चा करना जरूरी है। टेक एम अगेन इसमें मेरी होल्डिंग है, और अगर ये राउंडिंग बॉटम बना ले तब अभी भी ऐड करना है कर लो आप, बट ऐसा बन जाए तो और ऐड कर लो आप। अगर आप देखो यहाँ ऐड, इस तरह के यहाँ ऐड कर रहे हो तो आप यहाँ पे और ऐड करो। क्या बोल रहा हूं मैं मानव पर, यहाँ भी ये ही पैटर्न बनेगा। अगर आप यहाँ ऐड कर रहे हो तो आप यहाँ और ऐड करो, यहाँ और ऐड करो, ऐसे। अब टेक महिंद्रा की बात चली है तो दूर तक जाएगी, दूर ऐसे चलाई जाएगी। मैं आपको देखो आदमी की पहचान कैसे होती है। दो कंपनियां थी, एक थी विप्रो, एक थी टेक महिंद्रा। विप्रो ने लीडर बदला पहले, और क्योंकि इन्फोसिस को मैं काफी समय से ट्रैक कर रहा हूं, इन्फोसिस ने भी लीडरशिप बदली थी, विशाल सिक्का साहब आए थे, और विप्रो में भी आए नए सीईओ अंग्रेज, और ये मोहित जोशी साहब आए। तो होता क्या है जब भी कोई बाहर, और ये आप लोग जो भी कॉर्पोरेट कल्चर से जुड़े हुए हैं, कंपनियों में काम करते हैं, आपने देखा होगा कि जैसे ही नया अधिकारी आता है तो वो अपनी टीम पूरी लेके आता है पुरानी टीम से, पुराने कंपनी से। मैंने एक कंपनी छोड़ के दूसरी कंपनी, ए से छोड़ के बी में आया तो वो बी में एक ही कंपनी लेके आता है। पहले खुद ने हायर पैकेज ले लिया, फिर अपनी पूरी टीम को लेके आते हैं हायर पैकेज पर। Who has paid the money, who has paid the cost? Company. जिस कंपनी को उबारने के लिए आप आए हो, आपने उसी को बंटाधार करवा दिया ना अपनी टीम लाके। दूसरा, वो जो टीम है, जो वो कंपनी जिसे आपने ज्वाइन किया, उसके टैलेंट का क्या? टैलेंट कंपनी छोड़ के भागेगा, कंपनी छोड़ के भागेगा, एट्रिशन प्रॉब्लम आएगी, ह्यूमन रिसोर्स प्रॉब्लम आएगी, प्रोजेक्ट मैनेजमेंट प्रॉब्लम आएगी। ये कोई ऐसी चीज नहीं है जो पहली बार हो रही है, but people do commit such mistakes. मैं इनके विप्रो के सीईओ की बात कर रहा हूं, मैं इन्फोसिस के पुराने सीईओ की बात कर रहा हूं, और ये कोई खत्म होने वाला नहीं है, ये चलता रहेगा। लोगों को लगता है हम तो अपनी टीम लेके चलेंगे, सबका हम ही लोग अच्छा काम कर पा रहे। कौन हो एक रॉकेट चला रहा है क्या आईटी कंपनी में कोई?
क्या, क्या है ऐसा तुम ही कर सकते हो, हमारी टीम ही कर सकती है। मतलब खुद ने पहले हाइक ले ली, फिर अपनी टीम को हाइक दिलवा रहे हैं आप, डबल डबल पैकेज पे खुआ रहे हो। अंततः उसकी कीमत कौन अदा करता है? कंपनी। एम्प्लॉय छोड़ के भाग जाते हैं। So what I am trying to tell you here is कि आप समझो बिजनेस को, कि जब बिजनेस में इस तरह के चेंज, देखो जो मैं आपको ये पढ़ा रहा हूँ, this is called human resource management, this is part of conflict management, conflict resolution, enterprise transformational journey. ये टॉपिक हैं जिसके अंतर्गत आईआईएम में ये चीज पढ़ाई जाती हैं। इंडियन इंस्टीट्यूट ऑफ मैनेजमेंट में 25-25 लाख की फीस लेकर कैट में 99.99 परसेंटाइल लाने के बाद लॉन्डों को ये चीजें पढ़ाई जा रही हैं जो मैं आपको बता रहा हूँ। ये बड़ी चीज बता रहा हूँ, इसको हल्के में ना लेंगे। आपका टाइम थोड़ी कर रहा हूँ, आपको आईपीएल देखना होगा, वो ज्यादा इंटरेस्टिंग है, बट ये चीज आपको उस काम में आएगी। कैसे कि जब मोहित जोशी साहब टेक महिंद्रा को आए तो फर्स्ट डिसीजन ही टुक कि मैं अपने साथ किसी को लेके नहीं आऊंगा इन्फोसिस से। और इन्फोसिस से एक दो एम्प्लॉय लेके आए, वो वो भी कौन लेके आए? इन्फोसिस के ex pupil manager, HR manager, वो लेके आए आप, रिचर्ड लोबो साहब। अब मैं क्या लोगों को इसलिए जानता हूँ because I have worked there, तो ये Disclaimer है, आई हैव टू टेल कि मैं लोबो साहब को जानता हूँ। तो पॉइंट क्या, जानता मतलब पर्सनली नहीं जानता हूँ, बट वो एचआर थे, मैं टीम एम्प्लॉय था, ठीक है। तो I know these guys are good guys. तो मोहित जोशी साहब ने क्या कहा कि हम तो भैया हमें नहीं लेके आने नए बंदे, टेक महिंद्रा की जो स्ट्रेंथ है, टेक महिंद्रा की जो कंपनी है, जो टैलेंट है, that is good enough for me. Now what he said कि हमें भाई साहब कंपनी पे फोकस नहीं करना है, एम्प्लॉइज पे फोकस करना है, नहीं करना है, हमें तो क्लाइंट पर फोकस करना है। सौ बातों की एक बात, कील पर हथौड़ा दे मारा लो, कील पर हथौड़ा दे मारा सीधा, हमें तो सीधा एम्प्लॉय पर नहीं क्लाइंट पर फोकस करना है। और मोहित जोशी साहब सेल्स के बंदे हैं, सेल्स के बंदे हैं, बस लंदन में बैठते हैं आराम से, सेल्स का बंदा है, फोकस करेगा, दो तीन बड़ी डील निकलेंगी। मैं तो बोलता हूँ नीचे के लेवल पे ये सबसे सस्ती आईटी कंपनी थी Share Market में, चार परसेंट की डिविडेंड यील्ड पे, अब चालीस का प्राइस टू अर्निंग हो गया भाई साहब। और जोशी साहब हैं, युवा हैं, I am giving him opportunity, but the moment उसने ये डिसीजन लिया तो भाई साहब देखो, आप टेक महिंद्रा से आपको पढ़ते हो अखबार में खबर कि टेक महिंद्रा का फलाना ढिमकाना अधिकारी कंपनी छोड़ के भाग गया, कोई नहीं भागा। टेक महिंद्रा में बहुत ज्यादा उथल पुथल हो रही है, कोई दिक्कत नहीं है, कंपनी मस्त चल रही है, इंटरनल प्रमोशन दे रहे हैं। मान्यवर, आप में से जो नौकरी करते हैं सीने पर सांप लौट जाते हैं, आप वहीं के वहीं हो, बाहर से कोई बंदा आके आपका बॉस बना दिया।
आपको लगता है हम क्या घास छीलने के लिए बैठे हैं यहाँ पे, आप कंपनी छोड़ते हो। Majority of attrition happens due to this reason only. कह रहे यार ये तुम बाहर से लौंडा लेके आ गए, वो हमारी छाती पे मूंग दल रहा है, भड़ो हमें छोड़ के भागना है, भाग गए। And in the end company pays the price. That is the bigger point I am trying to raise here. तो आप ऐसे समझो, टेक महिंद्रा पर अपने बुलिश हैं, मेरे पास है, बट आप ये चीज समझिए कि इस तरह से जो कंपनियां हैं, जो मैनेजमेंट आपको, इट्स स्मॉल थिंग, बट अगर ऐसी चीजें करता है कोई मैनेजमेंट तो वो अच्छा मैनेजमेंट है। पॉइंट की बात है ये।